हाय एवरीवन, मेरा नाम शालिनी कामरा है। आज आपके साथ चर्चा करते हैं DEPRESSION के साइंस के बारे में कि क्या ऐसे आप सिग्निफिकेंटली क्या साइन देखते हो दूसरों में या खुद में जिससे आपको पता चलता है या तो सामने वाला व्यक्ति या, या आप खुद कहीं ना कहीं डिप्रेस्ड हैं। क्योंकि DEPRESSION एक ऐसी ऐसी तकलीफ है जिसे शायद जिसको है वो भी नहीं जानता, शायद जिसकी फैमिली मेंबर में है वो भी नहीं जानता। तो DEPRESSION के क्या-क्या सिम्टम हो सकते हैं, let's talk about symptoms of depression. अगर किसी को DEPRESSION है तो सबसे पहली बात, उसको अपने आप को अकेला रहना ज़्यादा पसंद करता होगा वो व्यक्ति, चाहे वो आप खुद हैं चाहे वो आपकी फैमिली में कोई व्यक्ति है। वो कहीं किसी से घुलता मिलना कम पसंद करता होगा, उसको घुलना मिलना कम पसंद है। अगर वो कहीं है भी गैदरिंग्स में, लेकिन वो वहाँ पे रह के भी, सबके बीच में रह के भी कहीं ना कहीं खुद को एक अकेला सा महसूस करता है। ज़्यादातर साफ सफाई की तरफ उसका ध्यान नहीं रहता होगा। कई बार वो नहाने से भी गुरेज करता होगा। कई बार उसको अच्छा ड्रेसअप करने का मन नहीं करता। अपने मेल्स को या अपने किसी इम्पॉर्टेंट काम को भी वो डिले कर देता है, कोई जो भी व्यक्ति डिप्रेस्ड है। या उसको कोई गोल्स या ड्रीम्स नहीं है, वो कभी भी लोगों के आइडिया के बारे में बात नहीं करता। वो जब बात करता है अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बात करता है, या वो बात नहीं ही करता किसी से, उसको बात करना नहीं पसंद है। ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने आप को आइसोलेट कर लेता है। उसकी, या वो हमेशा ये Complain करता है कि मेरे हेडेक है, या मेरी तबीयत ठीक नहीं है, या मुझे सिर में दर्द है। तो कहीं ना कहीं अगर आपके आसपास ऐसा कोई व्यक्ति है और हमेशा लगातार वो थकावट की Complain करता है कि मैं बहुत थका हुआ हूँ, तो कहीं ना कहीं आपको ये समझ जाना चाहिए, या तो वो सामने वाला व्यक्ति ये सारे सिम्टम्स के साथ या तो डिप्रेस्ड है या तो कहीं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड है, और अगर अभी वो पूरी तरह DEPRESSION में नहीं है तो कहीं ना कहीं वो DEPRESSION की तरफ बढ़ता जा रहा है। तो ऐसे व्यक्ति की हेल्प आप सबको करनी चाहिए। ये कुछ सिम्टम्स हैं जिसको हमें पता होना चाहिए कि ऐसे सिम्टम्स अगर किसी व्यक्ति को है, पहले तो सिम्टम्स को रिकॉग्नाइज करना है, फिर हमें ये पता होना चाहिए कि ऐसे व्यक्ति को हम सपोर्ट कैसे कर सकते हैं, उसका सपोर्ट सिस्टम हमें कैसे बनना है, उसको हमें खुश कैसे रखना है। क्योंकि DEPRESSION जो अपने आप में काफ़ी बड़ा टर्म है, काफ़ी बड़ी एक प्रॉब्लम है, जिसको इंडिया में शायद इतनी जल्दी हम लोग एक्सेप्ट नहीं करते। और मोस्टली होता कौन है डिप्रेस्ड? हाउस वाइफ्स, जो कोई भी बुरा नहीं होता। इस, इस टर्म के बारे में हम आगे बहुत अच्छी डिस्कस करेंगे, लेकिन जो आज का टॉपिक है, क्योंकि वास्ट टॉपिक होने वाला है आगे कि कौन-कौन इस सिम्टम्स का शिकार हो सकता है, लेकिन ये कोई भी हो सकता है, मेल हो सकता है, फीमेल हो सकता है। तो आप अगर खुद इस तरीके के सिम्टम्स से गुजर रहे हैं या आपके आसपास आपकी फैमिली में कोई इस तरीके का सिम्टम रखता है जिसको कि हर तरफ Negativity दिखती हो, जो, जो कि जिसको कुछ याद नहीं रहता, उसका ब्रेन फॉग रहता हो, जिसको कोई हॉबीज भी अट्रैक्ट नहीं करती हो, जिसकी कोई हॉबीज भी नहीं हो, सारा दिन पड़े रहने का दिल करता हो, उसकी सेल्फ कॉन्शियसनेस उसको कुछ अलाउ ही ना करती हो, उसको किसी के होने ना होने से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता हो, वो दूसरों के बीच में गैदरिंग्स में जाके बैठना पसंद नहीं करता है, लोगों के साथ इन्वॉल्व होना पसंद नहीं करता है, कहीं घूमने जाने पर भी उसको वो खुशी महसूस नहीं होती है, जहाँ सब लोग एंजॉय कर रहे होते हैं वहाँ पे वो एंजॉय नहीं कर पाता। तो इस तरीके के सिम्टम्स को लाइटली मत लीजिए, ये DEPRESSION के सिम्टम्स हैं। इन, इस सिम्टम्स पे, इन, इन सिम्टम्स को हमें बहुत ही क्लोजली वॉच करनी चाहिए और उसके बारे में हमें कदम उठाना चाहिए। Thank you.